Noise brand ने अपने प्रीमियम टूली वाइलस एरफोन लाँच करिया जिसका नेम है Noisebird 0 टूली वाइलस एरफोन इसको मैं पिछले 7 डेस से यूज करूँ सारी टेस्ट वगरा मैं इसके कर चुका हूँ कैसी है ये टूली वाइलस एरफोन आपको बाई करनी चाहिए नहीं करनी चाह बाकि मैंने इसको खुच से नहीं खरीद हैं मुझे ब्रैंड ने सेंड करी है लेकिन आपके साथ में एक एक्स्ट्रा एर्मस दिए गए है लाज और स्मॉल साइस के नेक्स एक टाइप एक टाइप टॉट डिजाइन का चार्जिंग केस देखने को मिलता है दिखने में चार्जिंग केस अच्छा लग रहा है साइज हलका सा बड़ा है लेकिन इसका जो डिजाइन एंड शेप है एक इसे बना देते है और बाकि इसका जो टोटल वेट है 48 ग्रामस है अच्छी क्वालिटी का मैट फिनिश वाला प्लास्टिक यूज लगा है और सेंटर में जो हमें क्रॉम फिनिश देखने को मिल रहे है यानि कि शाइन कर रहा है सेंटर वाला पार्ट यहाँ पर दोनों का कॉम्बिनेशन एक टच दे रहा है प्रीमियम नेस की बाकि एक रीसेट बटन भी देखने को मिलता है बाकि बिल्ट के मामल में भी केस मुझे काफी बढ़िया लगा इसकी जो हिंज है वो एकदम प्रॉपर दी गई है जब केस को ओपन करते है बिल्कुल भी लूस फील प्रोवाइड नहीं करता है यहाँ पर एक प्रीमियम फील और स साथ ही में स्टैम देखने को मिलती है मैटियल एक ग्लॉसी प्लस मैट फिनिश वाला प्लास्टिक देखने को मिलता है पीचे स्टैम के उपर हमें ब्लू कलर का ग्लॉसी प्लास्टिक देखने को मिलता है बाकि ओवरॉल जो है मैट फिनिश वाला प्लास्टिक है जोनों का ग्रिल है, एक solid metal के material की देखने को मिलती है, यहाँ पर earphone look के साथ-साथ, build के मामले में मुझे काफी अच्छी लगी, बाकि इसके functions और features की बात करें, तो earphone पर कोई भी indication light नहीं देखने को मिलती है, लेकिन यह जो earphone है, touch control के साथ में आती है, इसके touch control कैसा work करता है, बता देत हूँ, दोनों साथ के single tap पर volume increase या फिर decrease कर सकते हैं, और दोनों साथ के double tap पर song को pause या प्ले कर सकते हैं, या फिर call को answer या फिर end कर सकते हैं, और दोनों साथ के 3 time tap पर next या फिर previous song प्ले कर सकते हैं, राइट साथ के 4 time tap पर voice assistant को operate कर सकते हैं, राइट साथ के 2 second के long hold पर ANC feature को तो यहां पर इसके तर्थ सेंसर्स एकदम फाइन वर्क करते हैं मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिली और ये फोन पर जब हम टैप करते हैं तो इसमें टिक टिक की साउन भी आते हैं जिससे पता चल जाता है कि यह फोन को हमने टाप किया है बाकी जो यह फोन है आइपेक्स 5 रेटिंग के साथ में आते हैं तो वाटर रेजिस्टेंट है तो हलके फुल के पानी के चीटे या फिर जिम में यूज करते हैं पसीना वगएरा लग जाता है कोई प्रॉब्लम नहीं आने माली नेक्स बात करें ब्लुटूथ और कनेक्टिविट की तो 5.3 ब् 20 foot step तक जो है एकदम सही work करती है बाकिस में कोई भी dwell connectivity नहीं देखने को मिलती एक टाइम पर एक डिवाइस से connect कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर premium एरफोन है dwell connectivity दी रहती तो जादा बढ़िया रहता missing लगा मुझे ये feature नेक्स यहाँ पर बात करें fitting की तो इस एरफोन की fitting मुझ अच्छी बनी रही बिल्कुल भी मुझे ऐसा feel नहीं हुआ कि lose हो रही है या फिर गिरने को हो रही है और मैंने जब इसको घर में यूज किया normal activity में like खाते वक्त लेट कर music सुना या फिर मैं किससे बात भी कर रहा था earphone लगा कर तो मेरे कानों से lose नहीं हो रही थी यहाँ तक कि मैंने इसको brush करते वक्त भी यूज किया fitting काफी अच्छी बनी रही मुझे ना बहुत ही कम earphones की fitting अच्छी आती है यह उन earphones में से है जिसकी fitting मुझे काफी बढ़िया लगी fitting को लेकर definitely thumbs up नेक्स बात कर इसके active noise cancellation की तो उसमें up to 50 db का adaptive hybrid ANC दिया गया है adaptive means इसका जो ANC यह automatic work करता है तो जिस जगह पर जितना noise होगा उस हिसाब से इसका ANC work करेगा like gym अगर मैं इसको use कर रहा हूं महाँ पर काफी तेज की loudspeakers बज रहे है उसका जो ANC है एकदम peak पर work करेगा तो noise काफी अच्छी से दबा देता है और यहाँ पर एक चीज और मैंने देखी जैसे मैं earphone को कानों से बाहर निकालता हूं इसका ANC automatically off हो जाता है जैसी कानों में लगाता हूं इसका ANC own हो जाता है तो यहाँ पर बैटरी सेविंग काफी अच्छी हो जाते है वह वाला feature भी दिया गया है कि अगर आप इसको permanent own रखना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं ओफ करना चा साथ ही है मैं इसको जिम में भी यूज किया भार भी यूज किया घर पे यूज किया ANC मुझे अच्छा लगा नेक्स बात करें सबसे में चीज sound quality की तो इसमें 12.4 mm के peak plus titanium cottage speaker drivers यूज के गए हैं तो यहाँ पर premium quality के speaker drivers इसमें यूज के गए हैं और साथ ही में जोसकी sound quality है powered by high fidelity acoustics तो यहाँ पर मैंने नाम सही लिया है या नहीं वो आप देख लेना लेकिन normal way में अगर मैं बात करूँ उसकी sound quality कैसी है सबसे पहले बात करें bass की काफी अच्छा thumping loud deep bass सुनने को मिलता है bass सुनकर काफी मजा आया एक premium bass दिया गया वोकल्स भी एकदम clear समझ में आता है च बोलग तबला गिटार सब अच्छे से धमक काफी अच्छी दी गई है और जो loudness है वो भी काफी तगडी है मैं इसको जिम में 100% की volume पर प्लस ANC इसको यूज कर रहा था जिम में काफी तेज loudspeaker बज रहे थे मुझे बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा था कि loudspeaker बज रहे है या फिर कोई song चल रहा है loudness इतनी अच्छी दी गई है आप 72-80% की volume पर ही music सुनेंगे ये चीज़ में बलूँगा तो यहाँ पर price को ध्यान में रखते हुए इसको मैं rating दूँगा 9 out of 10 नेक्स बात करें in a detection के feature की तो इसमें in a detection का feature भी दिया गया जो की एक premium feature है तो जैसे मैं कानों में earphone को लगाऊंगा song play हो जाएगा जैसे ही कानों से एरफोन को भाणने का लूँगा song pause हो जाएगा जैसे ही लगाऊंगा play हो जाएगा जैसे ही भाणने का लूँगा pause हो जाएगा तो ये feature दिया गया है जो की काफी अच्छे तरीके से work करता है मुझे इसमें कोई भी lag या errors नहीं देखने को मिले हलका सा मिली सेकेंड का डिले है जो की उतना नहीं पता चलता है नेक्स बात करें कॉलिंगी तो यहां पर टोटल चार माइक देखने को मिलते हैं और साथ ही में AI algorithm दिया गया फॉर कॉलिंग तो यहां पर पहले आप call recording सुन लीजिए आउटसेट काफी noise था होन और ट्रैफिक का काफी noise आ रहा था इस earphone के तूर जो मेरी आपने voice सुनी उसमें जो noise है लगभग ना के बराबर सुनाई दे रहा था 10-15% noise आ रहा था हलका फुलका होन का बाकी जो मैं बोल रहा था मेरी यह वाज एकदम clearly समझ में आ रही थी दबा दबा सा feel नहीं हुआ minor सा distortion था crispiness थी clear थी मेरी वाज यहाँ पर मुझे इसकी calling काफी अच्छी लगी यहाँ पर अगर आप specially calling के लिए लेना चाहता है यह phone तो इसके उपर आप नजर रख सकते हैं तो calling को लेकर अच्छी है चाहे outdoor हो या फिर indoor हो बाकी आपने call recording तो सुनी लिया है आप decide कर सकते हैं निक्स बात करें गेमिंग की तो यहाँ पर up to 50 milliseconds की low latency दी गई है with gaming mode तो पहले आप gaming demo देख लो वैसे मैं जादा gaming तो नहीं करता हूं लेकिन इसके तुरू मैंने हलकी फुलकी थोड़ी सी gaming करी gaming को लेकर मुझे अच्छी लगी तो यहाँ पर अगर आप जादा gaming करते हैं तो इसके बारे में सोच सकते हैं निक्स बात करें charging और playback time की तो charging case को मैंने 10 watt के charger से charge किया इसने 5 घंटे का time लिया full charge होने में और earphone आदे घंटे में full charge हो जाते हैं तो यहाँ पर charging speed मुझे काफी सही लगी बाकि charging case with earphone 10 minute के लिए अगर charge करते हैं तो 6 घंटे का playback time यह दे देते हैं तो यहाँ पर fast charging देखने को मिलती है नेक्स playback time की बात करें तो जो मैंने test किया वो numbers मैं आपको बता रहेता हूँ तो charging case और earphone को मैंने full charge कर लिया था earphone को full charge करने के बाद मैंने full volume पर with ANC continuously music play करे रखा सुना तो इसने मुझे 6 घंटे के around में playback time दे दिया जो कि काफी सही है और यह earphone इस charging case से total 5 times full charge हो जाती है यहाँ पर जो overall playback time हो जाता है full volume पर with ANC 30 hours का अगर 50 to 60% के volume पर music सुनते है तो यहाँ पर आपको 35 to 40 hours का playback time मिल जाएगा with ANC अगर without ANC music सुनते है full volume पर तो आपको 45 hours के round में playback time मिल जाएगा तो साथ में without ANC 50-60% के volume पर music सुनते है तो आपको around 50 hours का playback time मिल जाएगा अगर company ने वैसे up to 50 hours का बोला है अगर 50 to 60% के volume पर music सुनते है तो तहाँ पर जो company ने mention किया है वही playback time हमें सुनने को मिल रहा है पर 3600 रुपीज के round में आपको मिलेगी नॉर्मल डेज में इसकी जो pricing है 35 to 4000 रुपीज के round में रहेगी और sale की time पर ये आपको 2500 या 3000 रुपीज के round में मिल जाएगी अगर आपको ये 2500 या 3000 रुपीज में मिलती है डेफिनिटली ग्राब कर लेना इस price में पैसा वसूल है अच्छी चीज दी गई है डेफिनिटली ये मैं बोलूँगा अब यहाँ पर बात आते है कि 3500 रुपीज के round में इसको ले या ना ले देखिए सीज़े सीज़े दो चीज बोलता हूँ मुझे इसमें एक dual connectivity का feature missing लगा दिया रहता तो और भी ज़्यादा better हो जाती और यहाँ पर कोई app का feature नहीं दिया गया अब app का feature ऐसा है कहीं को matter करता है कहीं को बिल्कुल भी matter नहीं करता सबको यह चाहिए कि अच्छी build हो design हो fitting अच्छी से आ जाए battery अच्छी मिल जाए calling को लेकर अच्छी हो sound quality अच्छी हो और dual connectivity के feature से या फिर app वाले feature से उतना फर्क नहीं पड़ता 3500 रुपीज में आपको यह recommend कर सकता हूं वाकि अगर आपको buy करनी है तो best buy link आपको description box में मिल जाएगा और आप इस earphone का किस earphone के साथ में comparison चाहता है comment section में बता दीजिए जल्दी video आ जाएगी तो यहां पर आप